25 सितंबर की रैली इनेलो और jjp दोनों के लिए काफ़ी अहम मानी जा रही थी। एक तरफ कैथल की अनाज मंडी में इनेलो ने अपना शक्ति प्रदर्शन किया तो वहीं दूसरी तरफ राजस्थान के सीकर जिले में jjp ने अपनी पूरी ताकत झोंक दी। इनेलो के लिए 25 सितंबर की रैली इसीलिए भी काफ़ी अहम थी क्योंकि उसे india गठबंधन में शामिल होने के लिए रैली में भीड़ दिखानी ज़रूरी थी। लेकिन क्या इनेलो को ये पता था कि india गठबंधन में शामिल होने के लिए केवल रैली में भीड़ दिखाना ही एकमात्र पैमाना होगा? क्योंकि india गठबंधन के मुख्य चेहरों को रैली स्थल तक लेकर आना ये रैली की सफलता का दूसरा पैमाना था, जिसमें इनेलो पूरी तरह से फैल साबित हुई। गठबंधन के दो या तीन चेहरों को छोड़ दे तो इनेलो बाकी किसी भी बड़े चेहरे को रैली स्थल तक लाने में कामयाब नहीं हो पाई। इसीलिए ये कहा जा सकता है कि गठबंधन में शामिल होने का जो दूसरा पैमाना था इनेलो उसमें पूरी तरह से फैल साबित हुई। जहां पिछले लंबे समय से इनेलो india गठबंधन में शामिल होने को लेकर प्रयासरत थी, वहीं 25 सितंबर की रैली के बाद उसके गठबंधन में शामिल होने के सारे अरमानों पर पानी फिर गया। इनेलो के गठबंधन में शामिल होने वाले अरमानों पर पानी फेरने में सबसे ज्यादा हाथ कांग्रेस नेता भूपेंद्र सिंह हुड्डा का बताया जा रहा है, क्योंकि हुड्डा ने कांग्रेस हाईकमान को साफ शब्दों में कह दिया था कि अगर इनेलो को india गठबंधन में शामिल किया गया तो वो कांग्रेस पार्टी से अपना नाता तोड़ देंगे। एक तरीके से इस तरह की बात कहना कांग्रेस हाईकमान को दी गई हुड्डा की धमकी ही कही जा सकती है। इसीलिए ये कहा जा सकता है कि india गठबंधन में शामिल होने को लेकर इनेलो के लिए भूपेंद्र सिंह हुड्डा एक बड़ा रोड़ा साबित हुए। वैसे भी कांग्रेस जानती है कि इनेलो को india गठबंधन में शामिल करने पर हरियाणा में उसको कोई फायदा नहीं होने वाला। हो सकता है कि इसीलिए भी कांग्रेस इनेलो को india गठबंधन में शामिल ना करना चाहती हो। लेकिन जिस 25 सितंबर की रैली पर पूरे हरियाणा की निगाहें थी, उस रैली से इनेलो ने अपने पार्टी के आधार को तो कुछ हद तक मजबूत किया है, लेकिन इनेलो के द्वारा जिस मकसद के लिए इतनी बड़ी भीड़ के साथ शक्ति प्रदर्शन किया गया था, उस मकसद में वो कामयाब नहीं हो पाई। इसीलिए कहा जा सकता है कि इस रैली के बाद इनेलो को एक झटका जरूर लगा है। अब उस झटके से उभरकर इनेलो कितनी आगे तक जाएगी ये तो भविष्य के गर्भ में है। फिलहाल ये तमाम जानकारी जुटाई थी हमारे संवाददाता प्रवीण कुमार ने। आप इस पूरे राजनीतिक घटनाक्रम पर आप क्या सोचते हैं, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। बहुत बहुत शुक्रिया।